खंडवा में किसान अपनी मांगों को लेकर अनिश्चितकालीन हड़ताल पर बैठे हैं। किसानों की प्रमुख मांग है कि छूटे हुए गांवों को भी उद्वहन सिंचाई से जोड़ा जाए। इसके साथ ही उन्होंने समर्थन मूल्य बढ़ाने के साथ ही सरकार ने जो ब्याज माफी की घोषणा की है, यह किसान निर्माण संयुक्त कृषक संगठन के बैनर तले 10 फरवरी से हड़ताल पर बैठे हैं, जिन्होंने उग्र आंदोलन की चेतावनी दी है।
हमारी मुख्य मांग है खंडवा तहसील के जो क्षेत्र है चौरासी गांव जो खंडवा उद्वहन सिंचाई से वंचित है, इन गांवों को लेकर हम लोगों ने विधायक महोदय जी को, खंडवा क्षेत्र को जो विधायक महोदय जी है उनको ज्ञापन दे चुके हैं। बाकी उनके द्वारा कोई प्रतिक्रिया नहीं आई और जो पंधाना क्षेत्र का के भी कुछ गांव छूटे हैं वो विधायक जी से भी समय लिया था, बाकी उनके पास भी समय नहीं है किसानों से बात करने के लिए। और सांसद महोदय जी को भी हम इस बात के लिए अवगत कराना चाहते थे, उन्होंने भी कोई समय नहीं दिया। ये जो विकास यात्रा निकाल रहे हैं, ये विकास यात्रा केवल एक कहने की है, बाकी किसानों को जो उनकी मुख्य मांगे हैं उन पे कोई चर्चा, कोई उनके क्या सुझाव निकलने चाहिए समस्याओं के, उस पर कोई चर्चा नहीं हो रही है। शिवराज सरकार ने बोला था कि किसानों को हम जो भी लोन है, ब्याज है, ब्याज हम माफ़ करेंगे, बाकी उस पर केवल घोषणाओं पे घोषणा होती जा रही है और किसानों के लिए कोई चिंता का विषय नहीं है और किसान कर्ज में डूबते जा रहा है। इन बिंदुओं को लेकर आज हम कल, कल से अनिश्चितकालीन हड़ताल पे बैठे हैं। दो तीन रोज़ का हम समय देकर शांतिपूर्ण आंदोलन करेंगे। आगे कुछ रहा तो बिल्कुल हम उग्र आंदोलन के लिए तैयार होंगे।